नमस्कार, सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत। आज का हमारा topic accounting concept and income measurement. Accounting concept and income measurement. मैं doctor MAHENDER KHARDIYA, assistant professor A B S T, department of commerce. प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, क्योंकि ये एक महत्वपूर्ण विषय है और इससे संबंधित कई सवाल आपसे किए जाएँगे, इसलिए इसको पूरा ध्यान से सुने और अपने नोट्स जरूर तैयार करें। तो शुरू करते हैं accounting concept and income measurement. लेखांकन आय का मापन अनेक अवधारणाओं से प्रभावित होता है, जैसे रूढ़िवादिता, एकरूपता, लेखांकन अवधि, लागत तथा वसूली से संबंधित जो अवधारणाएँ हैं, इन सब का प्रभाव लेखांकन आय पर आ, या उनके मापन पर पड़ता है। अब बात करें कि एक निश्चित अवधि में आगम का संबंधित लागतों पर आधिक्य को हम आय के रूप में मान सकते हैं। एक निश्चित टाइम पीरियड जिसमें संबंधित जो लागतें हैं उनका आगम का संबंधित लागतों पर आधिक्य, आपकी आगम ज़्यादा है और आपकी लागत है वो कम है, इस कारण से जो डिफरेंस आएगा उसको हम बोलते हैं आय। अब एक डायग्राम के माध्यम से इसको समझेंगे। जैसे देखिए, चालीस हजार रुपये आपने नकदी कैश लिया और परचेज, परचेज किया गुड्स एंड फैसिलिटी चार लाख रुपए, तो आपके टोटल कितने हो गए? चार लाख चालीस हजार रुपये। फिर आपने सेल्स कर दिया चार लाख अस्सी हजार रुपये में, तो कलेक्शन कितना हो गया आपका? कैश आपके पास कितना आ गया? चार लाख अस्सी हजार रुपये।
अब आपको ध्यान में रखना है कि एक्सपायर्ड कॉस्ट कितनी हो गई, मटेरियल आपने कितना यूज किया था, चार लाख रुपए, और रेवेन्यू आपके पास कितना जनरेट हो गया, चार लाख अस्सी हज़ार रुपये। कितना हो गया, चार लाख अस्सी हज़ार। एक्सपायर्ड कॉस्ट कितनी, चार लाख रुपए। ये देखिए गुड्स एंड फैसिलिटी चार लाख रुपए, इसको आपने सेल किया चार लाख अस्सी हज़ार में। आपके पास रेवेन्यू कलेक्शन कितना हो गया, चार लाख अस्सी हज़ार, और आपकी कॉस्ट कितनी आई, चार लाख रुपए। तो रेवेन्यू आपका ज़्यादा है और कॉस्ट आपकी कम है, तो डिफरेंस जो अमाउंट आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, इनकम, यानी आय। कितने रुपए, अस्सी हज़ार रुपये आपकी आय हो गई है। तो देखिए, लेकिन व्यापार में बहुत से सौदे प्रतिदिन होते रहते हैं, अतः संबंधित लागत का निर्धारण इतना सरल नहीं है जैसे कि चार्ट के जो माध्यम से आपको बताया गया था। आय की गणना करने के लिए लेखांकन विधि में ऐसी जो लेखांकन मेथड है वो ऐसी अपनानी चाहिए जिससे समस्त लागतें लेखा पुस्तकों में दर्ज हो जाए। हम ऐसी लेखांकन मेथड्स को यूज करें जिससे कि जो समस्त लागतें हैं वो आपके बुक्स में रिकॉर्ड हो जाए, और ये जो लागतें की आय निर्धारण में सहायक होती हैं, ये जो लागतें हैं वो आय के निर्धारण में सहायक होती हैं। प्रत्यक्ष लागतें अथवा अप्रत्यक्ष लागतें, स्थायी लागतें अथवा परिवर्तनशील लागतें हो सकती हैं। प्रत्यक्ष हो सकती हैं या अप्रत्यक्ष हो सकती हैं, स्थायी हो सकती हैं या परिवर्तनशील हो सकती हैं। ये लागतें ऐतिहासिक अथवा परिमाप लागतें भी हो सकती हैं। लागतों के बारे में स्पष्ट रूप से जानना तथा आय निर्धारण में उनके प्रभाव की जानकारी करना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको जायदाद की आय लागत और उसका अवसान के बारे में बताते हैं कि जायदाद का जो प्रॉपर्टी की जो आय है, इनकम है, आ, कमाने के लिए निर्माण किया जाता है। जायदाद का निर्माण हम किसके लिए करते हैं? आय कमाने के लिए, अथवा वह खरीदी जाती है तब तक उक्त जायदाद आय कमाने में सहायता करती है। जब तक उस जो प्रॉपर्टी है की वास्तविक लागत का आनुपातिक भाग उक्त आय में से घटाया जाना चाहिए। मतलब प्रॉपर्टी की जो आय है उसका निर्माण किस लिए करते हैं? आय कमाने के लिए, अथवा उसको खरीदते हैं और तब तक उक्त जो आय है, जायदाद है, प्रॉपर्टी है, को आय कमाने में हमारी मदद करती है और तब तक जो प्रॉपर्टी है उसकी वास्तविक लागत का अनुपातिक भाग उक्त आय में से हटाया जाना चाहिए। इन्वेंट्री की लागत देखिए कि इन्वेंट्री की जो लागत है उसमें निम्नलिखित लागतों को हम सम्मिलित करते हैं जो कि पुनः बिक्री के लिए धारण की जाती है, बिक्री के लिए उत्पादन की प्रक्रिया में है अथवा माल के उत्पादन में चालू अवधि में उपभोग की जाती है। तो ये जो लागतें हैं उसको हम इन्वेंट्री की लागत में शामिल करते हैं। जैसे पुनः बिक्री के लिए धारण की जाती है, बिक्री के लिए उत्पादन की प्रक्रिया में है, माल के उत्पादन में चालू अवधि में उपभोग की जाती है। इन सब आय को हम इन्वेंट्री की लागत में शामिल करते हैं। नेक्स्ट है अदृश्य लागतें। तो अदृश्य लागतों के बारे में बातचीत करें तो अदृश्य लागतें, अदृश्य संपत्तियों जिसमें पेटेंट है, ट्रेडमार्क है, ख्याति है, प्रारंभिक व्यय है, विज्ञापन है आदि लागतों को अपलिखित किए जाने का कार्य भी सही लागत के मापन को बहुत प्रभावित करता है। इनमें से कुछ अदृश्य संपत्तियों जैसे पेटेंट, ट्रेडमार्क का जीवन काल विधान में निर्धारित होता है, अतः उनकी लागतों को जीवन काल में संपूर्ण वर्षों में फैलाने का कार्य सरल है। किंतु अदृश्य लागतों कृत्रिम संपत्तियों के स्वभाव की होती हैं। किंतु जो अदृश्य लागतें होती हैं वो कृत्रिम संपत्तियों के स्वभाव की होती हैं और इनका जीवन काल है वो निर्धारण करना मुश्किल कार्य है। अतः विभिन्न कार्यों में फैलाने का निर्णय आय के मापन को बहुत अधिक प्रभावित करता है। इन लागतों को काल्पनिक आधार पर विभिन्न वर्षों में फैलाकर प्रबंधक अपने व्यापार की आय को कम या अधिक कर सकता है। अब आती है आरोपित लागतें। लेखांकन आय के निर्धारण में स्पष्ट तथा वास्तविक लागतों के अलावा कुछ आरोपित लागतों को का भी ध्यान रखना आवश्यक है। इन लागतों के उदाहरण जैसे पूंजी पर ब्याज, व्यवसाय के मालिक के स्वयं के कार्यों का उचित पारिश्रमिक तथा मालिक के स्वयं के मकान में चलाए जा रहे व्यापार के कारण मकान का उचित किराया भी हो सकता है आरोपित लागतों में शामिल।
आरोपित लागत का निर्धारण स्पष्ट तथा वास्तविक लागतों के अलावा कुछ आरोपित लागतों का भी ध्यान रखना हमें जरूरी आवश्यक है। इन लागतों के उदाहरण पूंजी पर ब्याज, व्यवसाय के मालिक के स्वयं के कार्यों का उचित पारिश्रमिक तथा मकान के जो मालिक है उसके स्वयं के मकान में चलाए जा रहे व्यापार के कारण मकान का उचित किराया हो सकता है। लेखांकन आय के सही मापन के लिए इन आरोपित लागतों का घटाया जाना भी अति आवश्यक है। वर्तमान में व्यापार के प्रबंधकों द्वारा अपने लाभ हानि में इस प्रकार की लागतों को नहीं दिखाया जाता है और इन लागतों का सही सही निदान करना कठिन है, किंतु सही आय का मापन करने हेतु इनका भी उचित आधार पर निर्धारण करना अति आवश्यक है। तो इस प्रकार से हम लेखांकन concept of income and measurement के बारे में आपको जानकारी दी है। सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you thank you very much.